हरे Krishna, जय Shri Radhe. Welcome back to my channel krishnaloveart। तो देखिए ये इस तरीके की चेन मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, कल की वीडियो में, कि ये हमें स्टिचेस कैसे बनाने हैं, चेन कैसे बनानी है, क्रोशिया कैसे चलाना है। अब आज की इस वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगी कि आगे का वर्क हम कैसे करेंगे। देखिए इसमें से हमने जो चेन बनाई है इसमें से हम यहाँ पर सबसे पहले हमें सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया बनाना देखेंगे तो एक चेन छोड़ करके नेक्स्ट चेन में हमने ये देखिए इस तरीके से डाल करके और ये धागा इस तरीके से लपेट करके लेकर आ गए हैं। चेन के अंदर से लेकर के आए हैं धागा। ये देखिए फिर से करके दिखा देती हूँ आपको एक बार। इधर की साइड से एक चेन छोड़ेंगे, अगली चेन में हमें यहाँ पर ये क्रोशिया हुक को इस तरीके से इस तरीके से चेन में डालना है और फिर ये धागे हुक, धागे को इस तरीके से इस लूप को खींच करके लाना है और दोनों लूप में से इस तरीके से एक बार धागा निकाल देना है। तो ये हमारा सिंगल क्रोशिया बन जाएगा। अब नेक्स्ट चेन में भी हम इसी तरीके से करेंगे, इस तरीके से डालेंगे और धागे को खींच करके लेके आएंगे और फिर दोनों को एक साथ निकाल देंगे इस तरीके से। तो इसको हम कहेंगे सिंगल क्रोशिया। तो ये हमारा सिंगल क्रोशिया बनता जाएगा। हर एक चेन में हमें क्रोशिया हुक डालना है और इस धागे धागे को लपेट कर लेकर आएंगे और दोनों लूप को एक साथ निकाल देंगे। फिर से वैसे ही करेंगे, चेन में करके इस तरीके से दोनों लूप में से एक साथ निकाल देंगे। फिर से चेन में डालेंगे, धागे को लेंगे और फिर दोनों फंदे को हम एक साथ निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से करते जाएंगे, बहुत ही इजी है और ये सिंगल क्रोशिया आप इस तरीके से पूरा बना पाएंगे। ये देखिए इस तरीके से इजीली चेन में डाल करके धागे को हमें खींच करके लाना है इस तरीके से और दोनों फंदों को एक साथ निकालते जाएंगे। तो पूरी चेन हमें इसी तरीके से बना लेनी है सिंगल क्रोशिया की। देखिए सिंगल क्रोशिया कितना इजी है इसको बनाना, बहुत ही आसान तरीके से आप क्रोशिया चलाना भी सीख सकते हैं और कोई भी आप पैटर्न बना करके ये इस तरीके से सिंपल तरीके से इस तरीके से करके आप कुछ भी इससे बना सकते हैं। ये देखिए बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है इसको चलाना, कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं होगी आपको। ये देखिए चेन के अंदर से इस तरीके से इसको डालते जाएंगे, धागे को बार-बार इस तरीके से निकाल करके खींचते जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से करते करते हमारा पूरी चेन कंप्लीट हो गई है और ये सिंगल क्रोशिया हमारा इस तरीके से बन करके तैयार हुआ है। तो देखिए इस तरीके से जब आपका ये सिंगल क्रोशिया चेन कंप्लीट हो जाए तो देखिए आगे हमें कैसे करेंगे, ये टर्न करेंगे इसको पूरा और यहीं पर हम जब हम सिंगल क्रोशिया बना रहे हैं तो ऊपर से एक चेन हम बना लेंगे। एक चेन बनाने के बाद ये देखिए जो इसमें फंदा दिख रहा है ये इस तरीके से ये इस फंदे में ये इसमें डाल करके सेम इसी तरीके से करेंगे जैसे हम पीछे हम करते आए हैं, चेन बनाते हुए आए हैं सिंगल क्रोशिया की। देखिए हर एक चेन में जो जो भी हमें बीच में गैप दिख रहा है उसमें चेन में डालते जाएंगे और धागे को इस तरीके से लेते जाएंगे और दोनों लूप को एक साथ निकाल देंगे। तो ये हमारा सिंगल क्रोशिया बनता जाएगा। तो इस सिर्फ इसी तरीके से बिल्कुल सीधे सीधे आप इसको बना करके तैयार कर लेंगे। ये सिंगल क्रोशिया हमने मैंने आपको बताया है इसमें बनाना। अब आपको नेक्स्ट में इसमें बताऊंगी हाफ डबल क्रोशिया कैसे बनाएंगे। इसके बाद मैं पैटर्न आपको बताती हूँ हाफ डबल क्रोशिया हम कैसे बनाएंगे ये सिंगल क्रोशिया। तो देखिए चेन मैंने ले ली है। अब चेन में मैंने ये देखिए एक बार धागा लपेटा इस तरीके से और नेक्स्ट चेन में डालेंगे। जिस तरीके से हमने पहले किया था, एक चेन छोड़ करके नेक्स्ट में लिया था, उसे सेम उसी तरीके से करेंगे। सिर्फ हमने यहाँ पर एक बार धागा ऊपर से लपेट लेना है, फिर चेन में डालेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और ये हमारे पास तीन लूप हो गए हैं यहाँ पर। अब तीनों को एक साथ निकाल देंगे। ये देखिए तीनों को एक साथ निकाल देंगे तो ये हमारा हाफ डबल क्रोशिया हो जाएगा। इसी तरीके से फिर से नेक्स्ट चेन में लेंगे, फिर से ये देखिए धागा ले लिया हमने और फिर तीनों को एक साथ निकाल देंगे। ये देखिए एक बार धागा लपेटा क्रोशिया में, फिर चेन में लेकर के नीचे से धागा लाएंगे, अंदर से चेन के अंदर से तीन लूप हो गए, तीनों को एक साथ इस तरीके से निकाल देंगे। तो ये हमारा हाफ डबल क्रोशिया हो जाएगा। तीनों को एक साथ हम एक फंदे में निकाल देते हैं, ये तो हमारा हाफ डबल क्रोशिया माना जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से धागा ले जाएंगे और फिर से चेन में डाल करके तीनों को एक साथ एक ही साथ निकाल देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये हाफ डबल क्रोशिया बनता जाएगा और इसको पूरी चेन में आप इसी तरीके से हाफ डबल क्रोशिया को बना लीजिए। देखिए इस तरीके से बहुत ही ईजी है, मैंने आपको बहुत ही आसान धीरे धीरे अच्छी तरीके से समझाया है, आप बहुत ईजीली बना लेंगे। तो मैं पूरी बना लेती हूँ। तो देखिए पूरी चेन में मैंने ये हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है। सेम इसी तरीके से इसमें भी आगे का वर्क हम करेंगे जैसे हमने सिंगल क्रोशिया में किया था। तो ये हमारा हो गया हाफ डबल क्रोशिया। नेक्स्ट अब आपको मैं डबल क्रोशिया बताती हूँ किस तरीके से बनाएंगे। तो देखिए ये चेन हमने बना ली है। डबल क्रोशिया हम किस तरीके से बनाते हैं, यहाँ से हम एक दो और ये तीन चेन स्किप करेंगे। तीन चेन बनाने के बाद, तीन चेन स्किप करने के बाद धागा लपेटा और फिर चौथी चेन में हमें ये क्रोशिया हुक को डालना है। देखिए चौथी चेन में हमने डाला और इस तरीके से धागे को फिर से नीचे की साइड से लेके आएंगे और तीन में से पहले दो को निकालेंगे। देखिए इस तरीके से फिर दो रह गए हैं, दो का फिर एक कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से फिर से करके दिखाती हूँ। धागा लपेटा, फिर नेक्स्ट चेन में लिया, इस तरीके से करा, तीन हो गए हमारे पास लूप, तीन के दो करेंगे और फिर दो के एक करेंगे। देखिए इस तरीके से हमारा ये डबल क्रोशिया बनता जाएगा। नेक्स्ट चेन में भी इसी तरीके से करेंगे। बस डबल क्रोशिया बनाने के लिए हमें स्टार्टिंग में दो चेन लेनी होती है। दो चेन, तीन चेन स्किप करके चौथी चेन में हमें डबल सिंगल इसको क्रोशिया को डाल, हुक को डाल करके फिर धागा लेंगे। तीन में से तीन जब हमारे पास फंदे हो जाते हैं तो तीन में से दो को दो बनाएंगे, दो का फिर एक बनाएंगे, तो उसे हम हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं, हमारा सॉरी डबल क्रोशिया बोलते हैं। तो इसी तरीके से बनाते जाएंगे पूरी चेन में। ये देखिए इस तरीके से करा हमने, तीन हो गया, तीन का दो और दो का एक, सेम इसी तरीके से पूरी चेन पे बनाएंगे। ये देखिए तीन हो, तीन हो गए हमारे पास, तीन के दो और दो का एक। ये देखिए धागा लपेटा, चेन में लिया, तीनों का एक करा और दो का एक करा। तो इस तरीके से पूरी चेन में मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि हमारा ये डबल क्रोशिया का पैटर्न किस तरीके से आएगा। तो देखिए ये हाफ, ये डबल क्रोशिया हमारा इस तरीके से बनता जाएगा। तो देखिए हमारा ये डबल क्रोशिया इस तरीके से आएगा। ये देखिए इस तरीके से हमने ये डबल क्रोशिया बना लिया है। अब इसके बाद मैं आपको ट्रिपल क्रोशिया बनाना बताऊंगी। तो इसमें भी सेम इसी तरीके से बैक साइड पे भी वर्क होगा, जैसे वर्क को टर्न करेंगे तो इस तरीके से हमें पहले यहाँ पर ऊपर से एक हमारा स्टिच हो गया, दो चेन हमने बनाई, तीन, तीन इसमें हमारे पास इस पर चेन हो गई है। तो हम फिर से इसमें नेक्स्ट चेन में इसी तरीके से बनाते जाएंगे। तीन लूप हो गया, तीन का दो, दो का एक, धागा लपेटेंगे नेक्स्ट चेन में करके, तीन फंदे हो गए, तीन के दो करेंगे और दो का एक करेंगे। तो इसी तरीके से पूरा पैटर्न ये इस तरीके से आप बना सकते हैं डबल क्रोशिया का। तो अब हमारा ये हो गया, हो गया डबल क्रोशिया। आगे का पैटर्न मैं आपको ट्रिपल क्रोशिया बनाना बता देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए चेन ले लिया फिर से मैंने, और इसमें ट्रिपल क्रोशिया सेम इसी तरीके से बनाएंगे जैसे हमने डबल क्रोशिया बनाया था। इसमें हमें दो बार धागे को लपेटना है और नीचे से चेन हमने पहले दो तीन चेन स्किप करी थी, इसमें चार चेन स्किप करेंगे और फिफ्थ चेन में इसमें डाल करके बनाएंगे। देखिए दो बार धागे को हमने लपेट लिया है, तो हमने दो बार इसमें धागे को लपेटा है तो इसमें हमारे स्टार्टिंग में चार लूप आएंगे, वही जैसे पहले तीन आए थे। तो इसमें हमने चेन में लेकर के इस तरीके से ये देखिए धागे को लेंगे तो ये हमारे पास चार फंदे हो गए हैं। चार का पहले ये देखिए इस तरीके से तीन कर लेंगे, तीन का फिर दो कर लेंगे, फिर दो का एक करेंगे, तो इसे हमारा ट्रिपल क्रोशिया कहा जाएगा। दो बार हमने धागे को लपेटा, नेक्स्ट चेन में फिर से लेंगे, इस तरीके से धागे को नीचे से लेके आएंगे और फिर चारों का तीन कर लेंगे और फिर तीन फंदों का दो कर लेंगे और फिर दो फंदों को एक कर लेंगे। देखिए फिर से आपको एक बार बता देती हूँ, दो बार धागे को क्रोशिया में लपेटेंगे और फिर चेन में डाल करके फंदे को इस तरीके से लेके आएंगे धागे को और चार लूप को पहले तीन कर लेंगे, तीन को फिर दो कर लेंगे और फिर दो को एक कर लेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से ये आप इस तरीके से ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। बहुत ही आसान है गाइस, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको। आप एक बार बनाते जाइए, साथ साथ ट्राई करते जाइए तो आप बहुत ही जल्दी से और बहुत ही आसान तरीके से इसको चला पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप बार बार बनाते जाएंगे तो आपको इजीली प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने ये पूरा, ये पूरी चेन पर इस तरीके से ये ट्रिपल क्रोशिया बना लिया है। तो सभी तरीके के पैटर्न मैंने आपको इसमें बना करके दिखा दिए हैं। आप किसी भी तरीके का डिज़ाइन डाल करके कोई भी ड्रेस वगैरह जो भी आप बनाना चाहें गोपाल जी की, आप बना बहुत ईजीली बना सकते हैं। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, मेरा समझाने का तरीका भी आपको समझ में आया होगा। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि मेरी कोई भी वीडियो जो भी आए न्यू आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें और मेरी हर एक वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे Krishna, राधे राधे।